दोस्तों बात करेंगे पेपावेरिन के बारे में। हमारे व्यूअर हैं, उनकी डिमांड थी कि भाई पेपावेरिन को समझाओ क्या होता है, कैसे काम करता है, किन बीमारियों में चलता है। जानते हैं इसके बारे में, वीडियो को संपूर्ण देखें। दोस्तों यहाँ पे पेपावेरिन की बात कर रहे हैं तो पेपावेरिन हाइड्रोक्लोराइड का इंजेक्शन मार्केट में आता है, कई नामों से आता है। पेपावर के नाम से आपको मिल जाएगा, उन्नीस बीस बाईस रुपये की कीमत होती है, इसका टू एम एल का इंजेक्शन आता है, ठीक है। तो ये एक्चुअल में क्या है दोस्तों, इस इंजेक्शन को अभी तक तो एफ डी ए जो होता है उसने अभी तक इसको सेफ अप्रूव नहीं किया कि ये सेफ नहीं है, इसलिए इसका आपने नाम भी कम ही सुना होगा, लेकिन चलता है, कई लोग चलाते हैं इसको, लिखते हैं। होता क्या दोस्तों, ये एक इरेक्टाइल डिसफंक्शन में दिया जाने वाला इंजेक्शन होता है। अगर बात की जाए इसके यूजेस की कि कहाँ इस्तेमाल करते हैं, तो सिर्फ और सिर्फ इरेक्टाइल डिसफंक्शन। इरेक्टाइल डिसफंक्शन क्या होता है भाई कि लिंग है उसमें तनाव नहीं आ रहा, लिंग के अंदर कठोरता नहीं है, आदमी सेक्स करने जाता है लिंग ढीला पड़ा रहता है, ठीक है। उसका बोलना चाहिए कि ऐसा लगता है कि भाई ना मर्दांगनी है, तो इनके लिए तो भाई टाडालाफिल और सिल्डेनाफिल भी आता है, तो फिर इसकी ज़रूरत क्या है। कई लोगों में टाडालाफिल सिल्डेनाफिल काम नहीं करता, ठीक है, काम नहीं करता, या उनके साइड इफेक्ट ज़्यादा होते हैं सिल्डेनाफिल टाडालाफिल के, तो पेपावेरिन इंजेक्शन को लिखा जाता है। और इस इंजेक्शन की खास बात यह है कि आप इसको घर पे नहीं लगा सकते, सेल्फ मेडिकेशन नहीं कर सकते। इसको यूज़ करने के लिए आपको प्रॉपर एक मेडिकल सुविधा होना चाहिए, डॉक्टर या नर्स से लगवाना चाहिए। बात करेंगे काम कैसे करता है, ये इरेक्टाइल डिसफंक्शन को कैसे ख़त्म करता है, मोड ऑफ एक्शन क्या होता है, बहुत ही सिंपल एंड शॉर्ट है इसका। भाई ये क्या करता है, पीनियल मसल्स, हमारा जो पेनिस होता है, लिंग होता है, उसकी जो मसल्स होती है उसे पीनियल मसल्स बोलते हैं। वहाँ के जो मसल्स होती है उनको रिलैक्स करता है, तो उनके अंदर जो भी तनाव होता है उसको पहले तो रिलैक्स करता है, रिलैक्स करता है तो वहाँ पे क्या होता है, ब्लड प्रेशर को एक्सपांड करता है, वहाँ पे ब्लड प्रेशर को बढ़ाता है, ब्लड प्रेशर को बढ़ा देता है, जिससे क्या होगा, ब्लड फ्लो बढ़ेगा। जाहिर सी बात है लिंग के अंदर तनाव तभी आता है जब वहाँ पे ब्लड प्रेशर बढ़ता है। ब्लड फ्लो कम है तो लिंग के अंदर कठोरता नहीं आएगी, तो ये नेचुरली होता है। तो जब ये नहीं होता तो ये जो इंजेक्शन लगाते हैं तो ये कठोरता आ जाती है, ठीक है। सिर्फ और सिर्फ इतना काम है कि भाई ये मसल्स को रिलैक्स करेगा और ब्लड प्रेशर को बढ़ाएगा पीनियल मसल्स में, पूरी बॉडी में नहीं, सिर्फ और सिर्फ पीनियल मसल्स में, और वहाँ पे ब्लड फ्लो को भी इंक्रीज करेगा। तो इससे क्या होगा कि इसको लगाने के बाद आदमी सेक्स कर सकता है, सेक्सुअल एक्टिविटीज़ को परफॉर्म कर सकता है। बात यहाँ पे आती है कि सावधानियाँ क्या होना चाहिए। सावधानियाँ इसकी ये हैं कि भाई आप शराब पी के इसको नहीं लगा सकते, अगर आपको एलर्जी इस तरह की इंजेक्शन से तो नहीं लगा सकते। अगर आपको पहले ही दिन पता चल जाएगा कि एलर्जी हो रही है, लाल लाल हो गया, लिंग कठोर हो गया आप, लेकिन अब वो नॉर्मल नहीं हो रहा है, ये आपको पहले दिन पता चल जाएगा, तो फिर आपको ज़िंदगी में नहीं लगाना इसको, ठीक है। तो ये सावधानियाँ हैं।
किडनी लीवर की समस्या है तो डॉक्टर की सलाह ज़रूरी है इसमें, क्योंकि ये हो सकता है कि दिक्कत दे दे, बट नॉर्मल किडनी लीवर है तो आप यूज़ कर सकते हैं। बात करेंगे साइड इफ़ेक्ट की। अगर आप इसको लगाते हैं तो साइड इफ़ेक्ट क्या हो सकते हैं, तो भाई देखिए चेस्ट पेन हो सकता है, चेस्ट पेन और शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथिंग, मतलब कि सांस लेने में थोड़ी सी तकलीफ और नींद सी आएगी, डिजीनेस सी बनी रहेगी। इसका सबसे बड़ा साइड इफ़ेक्ट ये होता है कि अगर आपने इसको लगाया तो लिंग तो कठोर होगा, लेकिन कई बार वो नॉर्मल नहीं हो पाता। नॉर्मल इरेक्ट तो हो जाएगा लेकिन नॉर्मल नहीं हो पाता तीन से चार घंटे तक, तब दिक्कत आ जाती है। तब अगर तीन से चार घंटे तक भी नॉर्मल पोजीशन पर नहीं आ पा रहा है लिंग, तो वहाँ पर थोड़ा सा ब्लड निकालना पड़ता है, तब जाके वो ढीला हो पाता है। तो वो थोड़ी सी दिक्कत आती है, साइड इफेक्ट है, ठीक है। तो वैसा तो ज़्यादा साइड इफेक्ट नहीं है, क्योंकि तभी हम इसको इस्तेमाल कर रहे हैं जब सिल्डेनाफिल टाडालाफिल के साइड इफेक्ट होते हैं, जो कि आदमी खड़ा नहीं हो पाता, पूरे बैकबोन दर्द करती है, हाथ पैर दुखते हैं, सिर दुखता है, हाथ पैर कांपते हैं, प्यास लगती है बार बार, ये सब कुछ नहीं होता, ये सिल्डेनाफिल टाडालाफिल में होते हैं, इसमें ऐसा नहीं होता। सिर्फ इसमें यही है कि भाई लिंग ज़्यादा देर तक कठोर हो सकता है। बात करेंगे यूज़ कैसे किया जाता है, डोज क्या होता है दोस्तों, इसका टू एम एल का इंजेक्शन होता है, उसको थोड़ा सा लेके सबक्यूटेनियस लगाया जाता है लिंग की ही जगह पे, लिंग की जगह होती है वहाँ पे आपको लेफ्ट साइड में लगाया जाता है, ठीक है। लेफ्ट साइड में तिरछा करके थोड़ा सा इसको इंजेक्ट किया जाता है और वो बिल्कुल लोकली काम करता है, कोई ज़्यादा ब्लड स्ट्रीम में नहीं मिलता, तो लोकल ही काम करता है, लोकल एरियाज़ में काम करता है, तो ये अच्छा काम करता है, इसका कोई ज़्यादा साइड इफेक्ट नहीं है। सो खैर, लेकिन अभी तक इसको एफ डी ए ने तो अप्रूव नहीं दिया है, सेफ है नहीं है ये अभी तक कंफर्म नहीं है, इसलिए इसको ज़्यादा यूज़ नहीं करते डॉक्टर्स। तो यही होता है दोस्तों Papaverine Injection, जो कि इरेक्टाइल डिस्फंक्शन में दिया जाता है। आई थिंक अब आप समझ गए होंगे क्या है ये, कैसे यूज़ करना है, आपको लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए। तो आप देख रहे थे Gyanear और मैं हूं शिवम। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करें, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी करें, जिससे आपको नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे समय समय पर वीडियोस के। तो मैं मिलता हूँ अगले वीडियो में दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम।